तो स्टूडेंट्स हम यहाँ थे 96 सेंटीमीटर स्क्वायर कैसे आया कि अगर आप लोग को प्रॉब्लम हो तो इधर हम लोग कैलकुलेशंस कर लेते हैं। फोर फोर ज़ार sixteen plus sixteen plus sixteen, ठीक है। नेक्स्ट में आएगा sixteen plus sixteen plus sixteen, sixteen plus sixteen plus sixteen, ताकि कोई eighteen, one carry, three plus four, forty eight, forty eight को टू से मल्टीप्लाई किया, टू एट ज़ार सिक्सटीन, वन, टू फोर ज़ार eight plus nine, ninety six metre square आ गया आंसर, ठीक है। सरफेस ऑफ क्यूबिक्स के साथ हमने मीटर स्क्वायर लिखना है और क्यूब वॉल्यूम के साथ, क्योंकि वो इक्वल थी तो इसलिए उनके साथ क्या आएगा, क्यूब थ्री, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन भी होंगे, आप मुझे बता दीजिएगा कि क्वेश्चन सेवन सेंटीमीटर वाला भी अगर करवाना चाहें टू थ्री फोर ट्राई कीजिएगा, आप खुद सॉल्व करें इसे ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हों, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आते हैं। Find the volume and surface area of the following cube. हमने इनका वॉल्यूम और क्यूब भी फाइंड करना है, ठीक है, क्यूबाइड्स, और फिर नीचे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी सॉल्व करने हैं, ठीक है क्लास फ्रेंड्स। ओके जी, तो पहला हम करते हैं वन वाला, ठीक है, जिसकी लेंथ ऑफ क्यूबाइड है फोर सेंटीमीटर, ब्रेड्थ ऑफ क्यूबाइड है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और हाइट ऑफ द क्यूबाइड है five centimetre. Volume of cuboid इसका होगा जी length multiply breadth multiply height, जो आ जाएगी थर्टी सेंटीमीटर, थर्टी क्यूब्स, ठीक है जी, फर्स्ट वन की इसकी, ठीक है। तो जी नेक्स्ट हमने सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड करना है, वही है फॉर्मूला यूज होगा टू, क्या नाम है, two box round bracket length multiply breadth length plus length multiply width plus length multiply height, ठीक है जी। तो वो सॉल्व करके तो उसका आंसर कुछ सेंटीमीटर्स में आएगा, स्क्वायर, स्क्वायर सेंटीमीटर्स में, ठीक है जी। तो हम इसका फर्स्ट वन सॉल्व करते हैं या second one, I think second one करना चाहिए हमें, थ्री पॉइंट एट और four point five centimetre square वाला, सेंटीमीटर्स वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का क्वेश्चन नंबर टू या टू नहीं फोर करते हैं, फोर्थ वन is, ठीक है, जीरो है ना, zero seven point five centimetre, तो ये, ये आप लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो इसको करते हैं स्टार्ट। नेक्स्ट पेज पे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट, ठीक है, question number two part number four, ऊपर मेंशन भी कर देती हूँ, question number two part number four, ठीक है जी, जिनकी कुछ इस तरह है मेजरमेंट्स के लेंथ है इनकी क्यूबाइड लेंथ ऑफ क्यूबाइड, जिसको मेजर करेंगे हम एल से, रिप्रेजेंट करेंगे width and height, breadth and height, breadth of cuboid और height of cuboid is B represented, cuboid is D, oh sorry H. अच्छा जी, लेंथ है इसकी जी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स, ब्रिथ है जी इसकी फिफ्टी सेंटीमीटर्स और जी इसकी है हाइट है जी zero point seven five centimetre. पहले हमने फाइंड करना है वॉल्यूम, वॉल्यूम जिसका फॉर्मूला है volume L multiply height multiply breadth. ठीक है, फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, हम सॉल्व करते हैं इसको। है जी one point five centimetre multiply fifty centimetre multiply zero point seven five centimetre, जिसका आंसर मीटर क्यूबाइड में आता है जी। मैं क्योंकि मोबाइल पर कर रही हूँ साथ साथ solve, five fifty six two point five centimetres जी। तो अब हम इसका करेंगे वो surface of surface area, surface area, ये आंसर बिल्कुल ठीक है। उसके बाद इसका है जी two box bracket round bracket length multiply breadth plus length multiply height plus breadth multiply height. ठीक है जी, ब्रैकेट्स क्लोज। ठीक है जी, अब हम टू से करते हैं। लेंथ को करेंगे वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई करेंगे हम फिफ्टी से जी, प्लस लेंथ को हम वन पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे जी ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से, प्लस फिफ्टी को मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से। ब्रैकेट क्लोज कर लीजिएगा, वो हो बॉक्स ब्रैकेट। अब इनका आंसर आता है जी कुछ इस तरह के seventy five plus one, one point two five. Values check कर लीजिएगा, अगर कोई गलत हो तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है, ताकि गलतियां साथ साथ निकलती जाएं। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है जी। ओ sorry, box cube box जी। तो टू मल्टीप्लाई इन सबको प्लस करके आया वैल्यू जी one hundred thirteen point six two five, जिसको मल्टीप्लाई करके आया आंसर आता है हमारे पास two hundred twenty seven point twenty five centimetre. ऊपर वाला क्यूब और नीचे वाला क्यूब, नीचे वाला क्यूब ऊपर वाला क्यूबाइड, सॉरी क्यूब और cuboid, surface area of square cube, ठीक है, थ्री को क्यूब और टू को सर्फ, स्क्वायर। ओके जी, हम नेक्स्ट है question number three four five six seven eight. अब आप बताएं इन में से कौन कौन सा क्वेश्चन सॉल्व किया जाए आप लोगों के लिए, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, बाकी क्वेश्चन आप ऊपर पार्ट वन और Part2 के सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दुआओं में याद रखिएगा, जो भी आपको प्रॉब्लम हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।